दोस्तों, हर साल एप्पल अपना iphone ले आता है कि ये लो जी, हम अपना नया इंप्रूव करके ले आए हैं, ये पकड़ो और अपना पुराने वाला ऐसा करो फेंक दो, वो नहीं चलेगा उतना ज़्यादा, क्योंकि देखो हम अपना नया लाए हैं, नए फीचर हैं इसके अंदर, तो आपको ये लेना चाहिए, क्योंकि अगर आप एप्पल एज ए ब्रांड चाहते हो तो आपको लेटेस्ट लेना चाहिए, पुराने वाला लोगे तो लोग थूकेंगे तुम्हारे मुंह पे, तो नए वाला ले लिया करो। लेकिन पहले के वक्त में इस तरीके की बातें नहीं होती थी जितनी अब ब्रांड ब्रांड इस तरीके की बातें हो रही है। एप्पल भैया सिंपल करता था पहले, पहले एक अच्छी खासी एक अपडेट देता था और उस अपडेट को करने के बाद में आपका फ़ोन हो जाता था स्लो, जिसके बाद में एप्पल कहता था ये देखो मेरा नया फ़ोन तीन कैमरे वाला, ये पकड़ो, इसको चलाओ, ये स्लो नहीं होता, ये काफ़ी ज़्यादा तेज़ चलता है। तो इस चीज़ को भैया 2017 में पकड़ा था और इसको बताया गया था batterygate. ये काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्शियल मामला रहा था जिसके अंदर लोगों के जो iphone थे वो स्लो हो चुके थे या फिर उनकी बैटरी बहुत तेज़ी से ड्रेन हो जाती थी और वो हैरान हो जाते थे भैया ये क्या हुआ, एक साल ही तो हुआ था फ़ोन लिए हुए और इन्होंने क्या कर दिया क्या नहीं कर दिया। लेकिन तब लोगों को मालूम नहीं चला, लोगों को तब मालूम चला जब ये बात काफ़ी ज़्यादा उठने लग गई कि भैया एप्पल की अपडेट करने के बाद में ये सारी चीज़ें हमारे साथ में हुई है, तब जाके इनको कोर्ट में घसीटा गया और ये आज भी उसका कंपनसेशन अलग-अलग स्टेट में जाके लोगों को बीस डॉलर तीस डॉलर इस हिसाब से दे रहे हैं जो जो iphone के यूज़र थे उस वक्त में। लेकिन उस वक्त में भी एप्पल कोशिश तो यही कर रहा था कि इस मामले को किस तरीके से दबा दिया जाए। उनका कहना था कि भैया जो iphone है पुराने पुराने उसके अंदर लिथियम आयन बैटरी लगी हुई है, सारा का सारा कसूर उसका है, वो धीरे धीरे डिग्रेड होती चली जाती है जिसकी वजह से वो ड्रेन होती है जल्दी से। अब परफॉर्मेंस आपको चाहिए, हम दे रहे हैं, उसको स्लो करने के लिए हमने इस तरीके की अपडेट दी थी ताकि आपकी बैटरी लंबी चले, क्योंकि वो डिग्रेड हो रहा है और आपको लग रहा है आपका फ़ोन स्लो कर दिया हमने। आपका फ़ोन स्लो नहीं किया है हमने, हमने तो उस बैटरी को लॉन्गर रन के लिए आपके प्रोसेसर की स्पीड थोड़ी सी कम कर दी। आ, तो अब नया वाला ले लो ना फ़ोन, सारी मिला जुला के बात यही है। तो उस वक्त के यूज़र्स को तब लग चुका था कि भैया हमें मिसलीड कर रहे हैं अपने iphone को लेने के लिए और हमें कह रहे हैं कि अपग्रेड कर लो, इस तरीके की चीज़ें। तो ये सारी चीज़ें उसी लिए की गई थी जिसकी वजह से कोर्ट में भी ये साबित हुआ और इन the end इनको देना पड़ा जगह जगह जाके कंपनसेशन। अब रिसेंटली क्या हुआ है कि भैया iOS 18 के बारे में आपने सुना होगा कि भैया उसकी अपडेट आ गई, अब लोगों ने उसकी अपडेट करनी शुरू कर दी। अब लोगों के साथ में हो क्या रहा है कि उनकी बैटरी रैपिडली डिस्चार्ज होती चली जा रही है और वो हक्के बक्के हैं कि भैया हुआ तो हुआ क्या। अब 2 अक्टूबर को कई सारे लोगों ने कंप्लेंट करी है एक्स के ऊपर कि हमारे iphone के साथ में ये हो रहा है कि भैया बैटरी मिनट से पहले गायब हो रही है, कभी तो सत्तावन परसेंट थी, एकदम से ही पैंतालीस परसेंट हो गई। तो ऐसा तो कभी हुआ नहीं सत्रह अठारह सालों में iphone का यूज़र हूँ मैं, इतने बरस से चला रहा हूँ, लेकिन आज तक ऐसा नहीं हुआ। लेकिन हाँ, इस अपडेट के बाद में आईफोन 15, 13, 14 इन सभी में इस तरीके की प्रॉब्लम आ रही है। भैया फ़ोन की बैटरी इस तरीके से ड्रेन होती है कि वो कह रही होती है कि हमें फटाफट आईवी चढ़ा, ग्लूकोज लगा, चार्ज पे लगा दे, हमसे नहीं चला जाएगा। और तो भैया जो फ़ोन पूरे दिन चल जाता था अब वो मुश्किल से छः बजे तक चलता है और सात बजे तो उसकी टाइम बोल जाती है, घर तक भी नहीं पहुँच पाते मेट्रो से। तो भैया ऐसा नहीं हुआ हमारे साथ में आज तक, लेकिन अब हो रहा है इस iOS 18 को डालने के बाद में। तो कहीं वो batterygate का मामला तुमने दोबारा से तो नहीं शुरू कर दिया कि 16 पे जाओ 15 छोड़ो, क्योंकि भैया आईफोन 15, 14, 13 इस तरीके के फ़ोनों में इस तरीके का इशू आ रहा है और वहाँ के यूज़र भैया एक्स पे एकदम से छा चुके हैं कि भैया 2 अक्टूबर को गांधी जयंती की बधाई देने की बजाय वो अपने आईफोन की दुआइयाँ दे रहे थे कि भैया मेरे साथ तो ये हो गया वो हो गया, मेरा फ़ोन जैसे ही चिल्लाने लग जाता है कि भैया अब इसकी बैटरी डाउन हो गई, मुझे इसमें आईवी लगाना पड़ता है, यानी कि चार्जर लगाना पड़ता है, जिस तरीके से पेशेंट को ग्लूकोज चढ़ाना पड़ता है इसको पूरे दिन ख़त्म होने से पहले ही चढ़ाना पड़ जाता है चार्जर, क्योंकि मैं अपने घर भी नहीं आ पाता हूँ। सात बजे मेट्रो में बैठता हूँ और सोचता हूँ कि चलो अब थोड़ा सा फ़ोन चला लूँ, लोगों को ना देखूँ, अब मुझे दूसरों के फ़ोनों में देखना पड़ता है क्योंकि मेरे आईफोन की बैटरी डाउन हो जाती है भैया घर पहुंचने से पहले। और अभी तक तो हम खाली बैटरी ड्रेन की ही बात कर रहे हैं, लेकिन ओवर हीटिंग का भी इशू आ रहा है आईफोन के अंदर। भैया पेंट में फ़ोन होता है, उनको लगता है भैया ये गरम गरम क्या लग रहा है, प्रेस सी क्यों लग रही है हमें कि प्रेस हो रही है, तो भैया उनका आईफोन हीट कर रहा है, जिसकी वजह से जिसकी पेंट में क्रीसेस होती है वो आईफोन से भी अपनी क्रीसेस मिटा सकता है, जो झुर्रियाँ पड़ जाती है वो हटा सकता है। तो आईफोन ये भी कह सकता है, ये भी एक नया फीचर हमने लाया है इस अपडेट के अंदर। तो भैया यहाँ पे शिव सिंह कहते हैं कि मैंने iOS 18 की अपडेट करी और मेरी आईफोन 15 की बैटरी पागलों की तरह डिरेन हो रही है। तो भैया ऐसा तो कभी हुआ नहीं था। अब यहीं पर अमन कहते हैं कि भैया मेरे भी आईफोन के साथ में इस तरीके का इशू हो रहा है, तुमने क्या दोबारा से batterygate का सीन शुरू कर दिया है क्या? अपडेट करिए और उसके बाद में तुरंत ही ये सारी चीज़ें होने लग गई हैं। ये कैसी iOS 18 की अपडेट निकाली भाई। सिद्धार्थ तो कंफ्यूज है, काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज है। वो कह रहा है क्या ये इशू मेरे साथ ही हो रहा है या फिर बाकियों के साथ में भी हो रहा है? तो भैया फिर बाकी भी बता रहे हैं अपने दुख की, भाई मेरे साथ में भी ऐसा ही हुआ, गलती कर दी मैंने iOS 18 की अपडेट करके। तो भैया कुछ समझदार लोगों का कहना ये है कि भैया ये जो iOS 18 की अपडेट है इसके अंदर प्रोसेसिंग इंडेक्सिंग होती है। तो भैया कुछ दिनों तक, 2-3 दिन तक आपके प्रोसेसर की इंडेक्सिंग होगी, जिसकी वजह से आपका प्रोसेसर ज़्यादा काम करेगा, ज़्यादा पावर मांगेगा, जिसकी वजह से आपकी बैटरी जल्दी ड्रेन होगी, क्योंकि बैकग्राउंड में काम चल रहा है और उससे आपका फ़ोन हीट भी होगा और बैटरी तो जाएगी ही जाएगी। लेकिन हाँ, ये इशू 2-3-4 दिन तक रह सकता है और उसके बाद में डिपेंड करता है कौन सा मॉडल है आपके पास में, और उसके बाद में ये धीरे धीरे फिक्स हो जाएगा। जैसे ये इंडेक्सिंग पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगी तो आपका फ़ोन 3-4 दिन बाद नॉर्मल चलने लग जाएगा। एक बार इस प्रोसेसिंग को कंप्लीट होने दो, तो एक बार तुम 3-4 दिन तक देख लो, अगर ठीक होता है तो ठीक है, वरना भैया एक नया batterygate का इशू सामने आ जाएगा। फिलहाल के लिए एप्पल तो नहीं चाहेगा कि इस तरीके का इशू दोबारा से हो जाए हमारे साथ में, तो भैया वो जल्द से जल्द इसको फिक्स करने की कोशिश करेगा। अब जो बंदा कह रहा है कि चलो ये इंडेक्सिंग एक बार कंप्लीट हो जाए फिर देखेंगे, क्या पता ऑफिशियली एप्पल भी कह दे कि तीन चार दिन वेट कर लो, एक बार थोड़ा सा प्रोसेसर को समझने दो इस iOS 18 की अपडेट को, उसके बाद में सब मामला सेट हो जाएगा। अगर नहीं होता तो भैया अपडेट तो ये देंगे ही देंगे फिक्स करने के लिए, वरना भैया कई जगहों पर जाके अब दोबारा से बीस तीस डॉलर तो बांटने ही नहीं, और अब के iphone तो काफ़ी ज़्यादा महंगे हैं तो बीस तीस डॉलर से काम चलेगा भी नहीं, शायद ढाई सौ ढाई सौ डॉलर देने पड़ जाए।